Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फॉर्म्स की अपडेट देने वाला हूं कि IFMR कॉलेज है चेन्नई का, इसके फॉर्म्स निकल चुके हैं। सो कंप्लीट डिटेल्स मैं आपको इस कॉलेज के बारे में बताने वाला हूँ, कौन कौन से एग्जाम है ये एक्सेप्ट करता है, Admission Procedure क्या है, कट ऑफ क्या है, प्लेसमेंट क्या है, Fees Structure क्या है, सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि आपको सारी की सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप हमारी स्टडी बज ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ पे आपको कैट MBA के मॉक्स एंड वीडियोस मिलते हैं। और हमारे इंस्टाग्राम हैंडल का नाम है स्टडी बज अंडरस्कोर एजुकेशन, यहाँ पे हम डेली बेसिस पे बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्टेंट डालते हैं, आप यहाँ पे भी हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हो। एंड फ्रेंड्स अगर आप pendrive course में एनरोल करना चाहते हो तो ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी W W W dot study buzz dot co dot in. यहीं आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स हर pendrive के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसके अंदर आपको ई बुक्स का भी फीचर मिलता है, topic wise test, sectional mocks, weekly current affairs और सारे फुल लेंथ मॉक्स भी आपको मिलते हैं। और इसी के साथ आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसके अंदर आप ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। इसके रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे इस हेल्पलाइन नंबर पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर IFMR के बारे में बात करें तो ऑफर करता है multi dimensional approach to learning which aids high potential individuals in navigating the fast changing world and creating positive impact. अगर फ्रेंड्स हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो जो इनका बैच 2022 में स्टार्ट होने वाला है, अगर आप उसके अंदर अप्लाई करना चाहते हो तो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो फर्स्ट जनवरी 1995 से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 के बीच में होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा है या इससे कम है तो आप एलिजिबल नहीं हो इस कॉलेज में अप्लाई करने के लिए। मिनिमम 60% मार्क्स आपको चाहिए टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के अंदर, ये मैंडेटरी है। अगर ये आपके नहीं है तो आप इस कॉलेज के अंदर अप्लाई नहीं कर सकते। बाकी सारे कॉलेजेस 50% मांगते हैं बट IFMR 60% मांगता है। अगर आप फाइनल ईयर के अंदर हो अपनी ग्रेजुएशन के तो भी आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। जो वर्क एक्सपीरियंस है वो 0 से लेकर 36 मंथ्स तक का हो सकता है on the date of deadline of the application. कौन कौन से एग्जाम ये एक्सेप्ट करता है? कैट, जैट, एनमैट, सीमैट के स्कोर को एक्सेप्ट करता है। इसके अलावा ये जीमैट को भी एक्सेप्ट करता है। अगर मैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करूं जो कि मैंडेटरी है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ की, जो आपको पे करनी पड़ेगी तभी आप इस कॉलेज के लिए एलिजिबल होगे। अगर आपने इसका फॉर्म और ये एप्लीकेशन फ़ी नहीं भरी तो आप इस कॉलेज के लिए एलिजिबल नहीं होगे, चाहे आपका कैट, जैट, एनमैट या सीमैट स्कोर भी इस कॉलेज के अंदर आ रहा हो तो। उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो ये कॉलेज कौन सा कोर्स प्रोवाइड करता है? कॉलेज कोर्स मेजरली प्रोवाइड करता है MBA का कोर्स और खासकर इनकी स्पेशलाइजेशन है फिनेंस के अंदर। तो जो बच्चे फिनेंस के अंदर जाना चाहते हैं वो इस कॉलेज को डेफिनेटली टारगेट कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स हम कट ऑफ के बारे में बात करें तो कौन कौन से एग्जाम्स की कितनी कट ऑफ रहती है इसको देख लेते हैं कि अगर कैट में ये जो कट ऑफ आपको चाहिए वो 75 परसेंटाइल चाहिए, जैट के अंदर 75 परसेंटाइल चाहिए, एनमैट में अगर आपका ट्रिपल टू का स्कोर आया है तो भी आप इस कॉलेज के लिए एलिजिबल हो, आपको यहाँ से कॉल आ जाएगी। सी मैट में 85 परसेंटाइल चाहिए, जी मैट में 85 परसेंटाइल चाहिए और जी आर ई के अंदर भी 85 परसेंटाइल चाहिए। तो अगर आप इतना अपने एंट्रेंस एग्जाम के अंदर ला सकते हो तो डेफिनेटली आप इस कॉलेज के अंदर अप्लाई कर सकते हो।
अगर फ्रेंड्स मैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बात करूं तो सिलेक्शन प्रोसीजर यही है कि सबसे पहले कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाएगा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करते हैं, यानी कि उनकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के मार्क्स सिक्सटी से ज़्यादा होने चाहिए और उसके बाद इस तरीके से उनका एंट्रेंस एग्जाम का स्कोर भी होना चाहिए। तो जो एलिजिबिलिटी को मीट कर लेंगे उनको नेक्स्ट राउंड के लिए बुलाया जाएगा। जो नेक्स्ट राउंड है वो पर्सनल इंटरव्यू का राउंड है। इसके अलावा यहाँ पे राइटिंग स्किल्स की असेसमेंट भी होगी, जिस हिसाब से आप अपनी एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे, जिसके बेसिस पे ये फाइनल एक सिलेक्शन करेंगे, एक कॉम्पोजिट स्कोर निकाल के एक फाइनल सिलेक्शन होगी जिसके बेसिस पे बच्चों को एडमिशंस ऑफर किए जाएंगे। अगर फ्रेंड्स हम, हमें इस कॉलेज के अंदर अप्लाई करना है तो हमारे पास दो राउंड्स हैं अप्लाई करने के लिए, लेकिन आप किसी भी राउंड के अंदर अप्लाई कर सकते हो। ऐसी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको राउंड वन में ही अप्लाई करना है या राउंड टू के अंदर ही अप्लाई करना है। तो जो राउंड वन की जो क्लोजिंग डेट है वो 28 फरवरी 2022 है और जो राउंड टू की जो क्लोजिंग डेट है वो 28 मार्च 2022 है। जो शॉर्टलिस्ट फॉर इंटरव्यूज होने वाला है वो फोर्थ मार्च 2022 को होने वाला है, दूसरे में फर्स्ट अप्रैल के अंदर। जो इंटरव्यूज होंगे वो 11 से 13 मार्च तक होंगे, यहाँ पे 8 से 11 अप्रैल तक होंगे और जो एक्चुअली बैच स्टार्ट होने वाला है वो फर्स्ट जुलाई 2022 से शुरू होने वाला है। तो यार अगर आप इस कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हो तो प्लीज़ इन दोनों राउंड्स का ध्यान रखना, चाहे 28 फरवरी या 28 मार्च, इससे लेट आपको नहीं करना है। आप अपने एंट्रेंस का स्कोर देख सकते हो और एंट्रेंस का स्कोर देखने के बाद आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको इस कॉलेज के अंदर अप्लाई करना है या नहीं करना। उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम Fees Structure के बारे में बात करें तो दो साल की जो ट्यूशन एंड एडमिशन फी है वो पंद्रह लाख रुपए, लिविंग एंड हॉस्टल फी साढ़े तीन लाख रुपए। तो जो दो साल के बारे में बेयर मिनिमम एक्सपेंसेस है वो 18.5 लाख रुपीस तो है ही, लेकिन इस कॉलेज के अंदर बहुत सारी स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज भी अवेलेबल है। तो अगर आप इनको ग्रैब करना चाहते हो तो इनकी कंप्लीट डिटेल्स इनकी वेबसाइट के ऊपर मेंशन है, वहां जाके आप स्कॉलरशिप के अंदर भी अप्लाई कर सकते हो। आप देख सकते हो आप कौन सी स्कॉलरशिप्स के अंदर एलिजिबल हो। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आप इस कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हो तो ये इसका लिंक है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दिया गया है। आप यहाँ पे जाके विजिट कर सकते हो, रजिस्टर कर सकते हो और आपकी एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो जाएगी। आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करनी है, अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स करने हैं और बस आपकी एप्लीकेशन फिल हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर हम इसके बैच के बारे में बात करें तो इंडस्ट्री क्लासिफिकेशन कैसी रही है कि 53% बच्चे बीएफएसआई के अंदर गए हैं, 16% बच्चे कंसल्टिंग के अंदर गए हैं, 29% बच्चे IT के अंदर थे, 2% अदर्स के अंदर थे। और अगर हम बैकग्राउंड देखें तो यूजी डिग्री में almost half of the batch इनका इंजीनियर्स का था, 40% कॉमर्स के थे, 9% आर्ट्स एंड साइंस के थे और 3% अदर स्ट्रीम से थे। अगर हम टोटल नंबर ऑफ बैच की बात करें तो बहुत बड़ा बैच नहीं है इनका, डिसेंट साइज का बैच है, 175 स्टूडेंट्स है इनके बैच के अंदर। जो एवरेज सीटीसी था वो 10 लाख रुपए गया था, जो टॉप 25% बच्चों का सीटीसी गया है वो 13.40 गया है। अगर हम जेंडर रेशियो के बारे में बात करें तो 61% बच्चे मेल्स थे, 39% बच्चे फीमेल्स थी। और अगर हम वर्क एक्स के बारे में बात करें तो हर तरीके के वर्क एक्स को इन्होंने लिया है। जिनका एक साल से कम है वो 61% बच्चे थे, जिनका एक से दो साल के वो 18% बच्चे थे, जिनका दो साल से ज़्यादा है वो 21% बच्चे थे। तो फ्रेंड्स ये था सब कुछ IFMR के बारे में, जिसके अंदर मैंने आपको कंप्लीट डिटेल्स इस कॉलेज के बारे में बता दी है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपको pendrive course में या crash course में enroll करना है तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.